हेलो दोस्तों, तो आज हम बनाने जा रहे हैं हरी मटर का बहुत ही टेस्टी चटपटा नाश्ता। तो चलिए देर ना करते हुए हम Recipe को शुरू करते हैं। तो मैंने आई गैस पे पतीला रख दिया है। तो पतीला में मैंने एक से डेढ़ कप पानी डाल दिया है। पानी जैसे ही गर्म हो जाएगा, 1 कप इसमें हम डाल देंगे हरा मटर। तो हरा मटर को हमें बॉईल करना है फ्रेंड्स, तो दो से तीन मिनट के लिए। तो आधा छोटा चम्मच इसमें हम नमक ऐड कर देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे हम। और बस इसे हमें दो से ढाई मिनट के लिए बॉईल कर लेना है। और देखिए मटर में काफ़ी अच्छे से बॉईल आ गया है। तो अच्छे से पहले इसे हम चला लेते हैं। और देखिए इसे एक मिनट हो चुका है बॉईल होते हुए। तो चेक कर लेते हैं कि मटर हमारा बॉईल हुआ है कि नहीं। तो देखिए बिल्कुल इसके दो टुकड़े हो जा रहे हैं, तो अभी बॉईल नहीं हुआ है। तो दो मिनट के लिए इसे हम और बॉईल कर लेंगे। और देखिए फाइनली दो मिनट हो चुका है। इस तरीके से दबाने पे बिल्कुल अच्छे से मैश हो जा रहा है। तो हमें मटर को इतना ही बॉईल करना है। तो बस गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे छान करके हम एक बाउल में डाल लेते हैं। तो गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। और देखिए मैंने सारा पानी इसका निकाल दिया है। इस तरीके से आप छान लीजिएगा मटर को और इसे हम एक बाउल में डाल देते हैं। थोड़ा सा इसे हम ठंडा हो जाने देंगे और थोड़ा सा जैसे ही ठंडा हो जाएगा इस तरीके से हम फोक की सहायता से थोड़ा सा मैश कर लेंगे। तो हमें पूरे मटर को मैश नहीं करना है, जैसे कि आप दो से तीन चम्मच जितना आप इसे मैश कर लीजिएगा। तो देखिए इस तरीके से मटर को हम मैश कर लेंगे, दरदरा सा कर लेंगे इसे हम। और बस अब इसमें हम बाकी चीज़ें ऐड करते हैं। तो एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ हम प्याज डाल देते हैं। एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। बारीक कटा हुआ हरी मिर्च हम डाल देंगे। एक उबला हुआ मैश किया हुआ आलू डालेंगे। अगर आपके पास उबला हुआ आलू नहीं है तो आप कद्दूकस करके कच्चे आलू को भी डाल सकते हैं। हरा धनिया पत्ता डाल देंगे बारीक कटा हुआ। और मसाले में हम डालेंगे एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच हम लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे, एक छोटा चम्मच इसमें हम काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर डाल देंगे, एक से डेढ़ चम्मच इसमें हम डाल देंगे Red Chilli Flakes। तो अगर आप तीखा कम खाते हैं तो आप मिर्च की क्वांटिटी कम कर सकते हैं। तो एक छोटा चम्मच अमचूर मसाला पाउडर डाल देंगे। आप इसकी जगह पे चाट मसाला भी डाल सकते हैं। नमक इसमें हम स्वाद के अनुसार डाल देंगे। तो एक छोटा चम्मच नमक डाल देते हैं। तो नमक की जगह पे आप काला नमक भी डाल सकते हैं। और एक छोटा कटोरी इसमें हम डालेंगे गेहूँ का आटा। तो जो नॉर्मल हम रोटी बनाते हैं उस वही हम मैंने आटा लिया है। तो तीन से चार चम्मच जितना मैंने आटा डाल दिया है। और तीन से चार चम्मच ही मैंने इसमें डाला है चावल का आटा। तो अगर आप आटा नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसकी जगह पे बेसन भी डाल सकते हैं। तो सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं पहले, ताकि आटे में और चावल के आटे में सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम इसका एक गाढ़ा सा पेस्ट हम बना लेंगे। जैसे हम पकौड़ों के लिए मिक्सचर तैयार करते हैं तो बिल्कुल हमें उसी तरीके से ये मिक्सचर तैयार करना है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के अच्छे से आप मिक्स कर लीजिएगा ताकि सारी चीज़ें जो है अच्छे से मिल जाए, नमक अच्छे से मिल जाए। तो थोड़ा सा हम पानी इसमें और ऐड कर देंगे। तो करीबन मैंने यहाँ आधा ग्लास पानी ऐड कर दिया है और अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे।
ये नाश्ता बहुत ही टेस्टी बनता है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए इस तरीके का हमारा बैटर होना चाहिए नाश्ता बनाने के लिए। देखिए बिल्कुल इस तरीके का ही होना चाहिए। तो चलिए अब हम गैस की तरफ चलते हैं। तो चलिए नाश्ता हम बनाने चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पे मैंने एक तवा रख दिया है। तो तवे पे हम थोड़ा सा तेल डालेंगे, एक से डेढ़ चम्मच जितना, और बस इस तरीके से हम फैला लेंगे। अगर आपके पास नॉन स्टिकी तवा है तो आप ये नाश्ता नॉन स्टिकी तवे पे भी बना सकते हैं, बहुत ही हेल्दी भी बनेगा, ऑयलेस भी बनेगा। तो बस तवा जैसे ही गर्म हो जाएगा, एक कलछे से हम उठाएंगे और इस तरीके से हम बैटर को डालेंगे। तो बिल्कुल कलछे से आप इस तरीके से दबा दीजिएगा ताकि अच्छे से ये फैल जाए। तो बस आधे से एक मिनट के लिए हम इसी तरीके से तवे पे इसे रहने देते हैं। तो गैस का फ्लेम आप मीडियम टू लो करके आप इसे इस तरीके से रहने दीजिएगा, जल्दी से मत पलटिएगा वरना ये नाश्ता टूट सकता है। और थोड़ा सा हम किनारे में तेल डाल देंगे ताकि ये नाश्ता हमारा जो है वो चिपके ना। तो बस इस तरीके से जैसे ही आधा से एक मिनट हो जाएगा, थोड़ा सा आपको ये लगे कि टाइट हो गया है, तो बस इसे हम पलट लेते हैं। तो देखिए नीचे से कितना प्यारा कलर आ गया है। ये नाश्ता बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। और बस इसी तरीके से हम उलट पलट कर इसे हम मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे हम पका लेंगे। मटर तो पहले से ही बॉयल है, पका हुआ है, बस हमें थोड़ी सी सब्जियों को और बैटर को हमें पकाना है। तो बस ये नाश्ता डेढ़ से दो मिनट में तैयार हो जाता है। तो देखिए नाश्ता हमारा तैयार हो चुका है। तो पहला हमारा नाश्ता बन गया है। तो अब दूसरा भी हम इसी तरीके से बना लेंगे। तो थोड़ा सा हम तेल डाल के और बैटर को हम इस तरीके से डाल देंगे और बस आधे से एक मिनट जैसे ही हो जाएगा इसे हम पलट लेंगे। और देखिए दूसरा नाश्ता भी कितने अच्छे से सिक रहा है। बस आप इसे उलट पलट के आप इसे पका लीजिए। और देखिए दूसरा नाश्ता भी हमारा रेडी हो गया है। तो चलिए अब इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। और ये लीजिए हरे मटर और सब्जियों से बना हुआ बहुत ही टेस्टी चटपटा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। मटर का तो नाश्ता आपने कई बार बनाए होंगे, लेकिन एक बार आप इस तरीके से हरे मटर का नाश्ता बनाइए, आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो देखिए मैं आपको एक उठा कर दिखा रही हूँ कि ये नाश्ता हमारा कैसा बना है। देखिए कितना सॉफ्ट बना है, बिल्कुल मुलायम ये नाश्ता बना है, मुंह में घुल जाता है जाते ही। और देखिए मैंने आपको तोड़कर भी दिखाया कि ये नाश्ता हमारा कैसा बना है, बहुत ही सॉफ्ट बने हैं ये नाश्ता फ्रेंड्स। तो एक बार आप इस तरीके से हरे मटर का नाश्ता ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में, तो टेस्टी और हेल्दी होता ही है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगी तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन यानी मैसेज सबसे पहले आपको मिल सके, ताकि फटाफट से वीडियो को आप वॉच कर सके। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you.